Hello everyone, my name is Sartak and welcome to Planet Study. Do hard work in a smart way. अगर आप पहली बार हमारी वीडियोस देख रहे हैं, तो हम वीडियोस बनाते हैं, Student Problems, Book Summaries, और Career Awareness Related. आज हम जिस बुक का discussion करने वाले हैं, उस बुक का नाम है The Magic of Thinking Big. Old school book है, 1959 में published वेटी, और Concise book है, छोटी सी book है, 238 pages की है. इस बुक में author ने कुछ ऐसे points बताए, जो Relationship, Health, Finance, Education, हर चीज में हमें apply कर सकते हैं. Right, तो default principles है वो हमारी life के हैं. तो चलो, एक एक करके उन laws को, उन principles को, उन points को discuss करते हैं. Point No.1, Believe Big. Believe Big का मतलब इतना बड़ा सोचो कि लोग घवरा जाएं, यार, इतना बड़ा कैसे सोच सकता है, इतने बड़े सपने हैं इस बच्चे के. Right, इसका लेकिन एक point याद रखना, author ने कहा, इतनी बड़ी success अगर हम ले सकते हैं, तभी बड़ा सोचना. सबते हैं, अगर हम वेगन आ रहें, तो Ferrari नहीं बन सकते, अगर हम वेगन आ रहें तो Honda City नहीं बन सकते, हाँ. लगिन अगर हम Ferrari हैं, हम पर कवर डाल रखा है, बस हमें वो कवर हटाना है, और हमें बस एक रोड पर छोड़ दो, फिर हमारी जो speed होगी है न वो सिर्फ हमें पता है तो अगर आपको अपना success potential पता है न उसके wording सोचना स्टार्ट कर दो बड़ा सोचोगे बड़े actions होगे तो author ने कहा believe big लेकिन उससे पहले ये पता होना चाहिए हमारा success potential कितना है point number 2 identify mental disease author ने कहा लोगों को पढ़ना start कर दो थोड़ा सो deep उनके बारे में सोचना start कर दो आप देखना unsuccessful जितने भी लोग हैं उन सब में एक common disease है excuses का unsuccessful लोग सबसे आदा excuse देंगे average लोग थोड़े कम excuse देंगे successful लोगों की dictionary में excuse नाम का word होता ही नहीं तो उन लोगों को observe करना start कर दो और थोड़ा से add करना start कर दो जो यह unsuccessful और average है नहीं सो थोड़ी सी दूरिया बना लो एक होता है average successful एक होता है बहुत successful एक होता है unsuccessful तो यह जो unsuccessful और average वाले हैं थोड़ी थोड़ी से दूरी बनाना start कर दो author ने का एक हो गया natural excuse कि भई मेरी तवित खराब हो गई थी मेरे को ये problem आ गई मान ली वो problem सब के साथ लेकी नेक हो गई artificial problem artificial excuse जो बनाया ही खुद है अपने आप ही problem बनाई अपने आप ही नहीं कर पाए तो उन लोगों से थोड़ा सा दूरी बना ले आप की जो बड़ी सोच है ना उसमें एक hurdle बनेंगे so point number two is identify the mental disease point number three stickability किसी भी काम से चिपक जाना इतना तेज चिपक जाना कि भाई जब तक वो काम पूरा नहीं हो जाता छोड़ना नहीं नवाजब दीन साब का एक डायलोग है ना जब तक कह रहेंगे ना उसकाम को पूरा करना है नींद ले रहे हो अच्छे से ले क्या हो सपना देख रहे हो भाई सपना complete कर गया हो बीच में नहीं छोड़ना पाप चड़ेगा अगर कोई काम पकड़ लिया उसको पूरा गर क्या ना वो आपकी believe जो thinking believe है ना उसको स्ट्रॉंग करेगा तो पॉइंट नंबर त्री हिस stickability पॉइंट नंबर फोर एक्शन क्योर स्फियर जैसे हमारी बॉड़ी में कभी infection हो जाना तो हम उस infection के एक specialized doctor के पास जाता है वहां से एक हमें treatment मिलता है उसको followers है हमारा जो infection है वो ठीक हो जाता है ऐसे ही mind के भी कुछ infection है उनके भी कुछ proven treatments है जो हमको follow करने चाहिए तो एक infection का author ने नाम बताया fear डर उसको उन्होंने solution दिया action डर लग रहा है homework नहीं हो पाएगा author ने का action लेना start कर तो homework करना start कर तो डर लगना खतम हो जाएगा डर लगना homework complete तो आप जब करोगे तब होगा लेकिन वो जो डर है ना वो खतम हो जाएगा तो कभी कभी दिल में हमारे किसी भी चीज़ के लिए या कोई homework नहीं हो पाएगा exam की त्यारी में दिक्कत आ रही है या फिर किसी से बात करने में पर problem हो रही है तो author ने का बस action ले ले लो फटा फट से बिना सोचे बिना दिमाग लगाए बिना कोई permutation combination दिमाग में बठाए action ले लो fear failure का बहुत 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 कम हो जाएगा so point number four बड़े ध्यान से इसको implement करना action cures fear point number five memory bank deposit author ने example दिया सुबह सुबह आप कार में अपनी जा रहे हो तो कार का रुक के चलेगी और थोड़े टाइम के बाद बंद हो जाएगी ऐसे ही सुबह इतनी अच्छी morning भगवान ने आपको दिया एक माइंड में negative thought आपने डाल दिया भाई पूरा दिन पॉजिटिव में convert हो जाए उससे क्या होगा जिन्दगी है ना उसको celebrate करने का मन करेगा सो point number five is positivity point number six be experimental author ने का वो जो fixed routine है ना मारी जिन्दगी के उनको कभी-कभी break करना हमेशा नी कभी-कभी break करना जैसा आप कभी स्कूल जा रहे हो तो एक शौटकट है लॉंग कट है शौटकट से आप जा तो लॉंग कट से जाओ ऐसी मजह में कोई उसका rule नहीं कि आज कुछ ही है वह सिंपल लॉंग कट से जाओ restaurant में जा रहे हो कढ़ाई पनीर और दाल मखनी के लावा कुछ कुछ और और कर दो हमेशा जो और करते हैं उसके लावा कोई default और के लावा कुछ और कर दो कभी कभी बैड़े सोते हैं तो जमीन पर सो जाओ लेकिन कुछ ऐसा इनोवेटिव कुछ ऐसा experimental जो कुछ नया हो उससे आपको कुछ नया सोचने को मिलेगा उससे thinking में आपको बड़ा सोचना कुछ इनोवेटिव सोचना स्टार्टप्स में आपने सुनाओगा ना thinking को अपनी इनोवेट करो वो करने में मदद में लेगे सो पॉइंट नमबर सिक्स इस थिंक इनोवेटिवली पॉइंट नमबर सेवन कॉम्प्रमाइज विद परफेक्शन मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट हम सब के न दिमाग नहीं successful होगी आपने planning करी 100% यह तो उसका 70 होगा यह वो planning चेंज होगी बिल्कुल 110% कुछ और हो जाएगा तो जो आप सोचोगे वो कभी भी नहीं होगा perfection कभी भी life में नहीं आएगा तो author ने कहा जो दिमाग में सोचते हैं perfectionist I want to be a perfectionist हर काम ऐसा हो कि बस जैसे आखरी बार किया हो नहीं आप अपना best दे सकते हो perfectionist नहीं बन सकते हैं so author ने कहा best देने की कोशिश करने है perfection word अपने दिमाग से निकाल दो so point no.7 compromise with perfection so that's all from my side if you like this video give it a thumbs up और थोड़ी सी अगर ज्यादा पसंद आगे तो यार share कर दो ना इसको अपने friends को WhatsApp पे जितने भी लोग आपको ल कि अभी जिससे ऐसी बहुत सारी best selling books की संब्रीज में आपके लिए लेकर आने वाला हूँ आपको वो दिख जाए और हम मिलते हैं ना next video में बाबाई